इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है कि lalu yadav सीएम आवास पहुंचे हैं और क्या कुछ अंदर खाने बातचीत हुई है, जानते हैं वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा और वरिष्ठ पत्रकार रवि उपाध्याय। सर, इन दोनों, इन दिनों देखा जा रहा है कि जो मिलने का सिलसिला है वो लगातार जारी है, जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नज़दीक आ रहे हैं और बीते दिनों याद होगा कि lalu yadav से भी मिलने पहुंचे थे nitish kumar और अब जो lalu yadav nitish kumar से मिलने पहुंचे, क्या कुछ बातचीत हुई है?
देखिए, इससे पहले 28 सितंबर को सीएम हाउस गए थे lalu yadav मिलने के लिए और आज 7 अक्टूबर को, यानी कि 9 दिन में दूसरी बार सीएम हाउस जाकर के lalu yadav ने nitish kumar से मुलाकात की है।
जी। मुलाकात की, जी।
लास्ट टाइम 2 अक्टूबर को जिस दिन जातीय गणना की रिपोर्ट आई थी, उस दिन nitish kumar lalu आवास गए थे और 2 दिन पहले आनंद मोहन से जब मुलाकात हुई थी nitish kumar की, आनंद मोहन गए थे सीएम हाउस जाकर के nitish kumar से मुलाकात हुई थी, उस दिन आनंद मोहन से मिलने के ठीक बाद tejashwiyadav से मिलने nitish kumar गए थे।
जी। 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 जी।
तब lalu yadav दिल्ली में थे।
जी।
दिल्ली से आने के बाद और लैंड फॉर जॉब मामले में जमानत मिलने के बाद ये पहली बार दोनों की मुलाकात है और आज ही nitish kumar ने अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों से बातचीत भी की है।
जी।
इसके बाद जो पहले जो चर्चा सा-, सामने आ रही थी कि बोर्ड वगैरह निगम वगैरह में भी पदों को भरना है, चुनावी साल है, सारे दलों की जो गठबंधन में शामिल दल हैं सबको सेटिस्फाइड करना है।
जी।
वैसे भी मंत्रिमंडल को लेकर, विस्तार को लेकर कांग्रेस और, अ, सत्ता मतलब जेडीयू और आरजेडी में ठनी हुई है। अखिलेश प्रसाद सिंह लगातार डिमांड कर रहे हैं कि कांग्रेस कोटे से 2 मंत्री पद जो कहा गया था भरने के लिए वो भरा जाए।
जी।
हालांकि उनका ये भी कहना था कि 2 मंत्री पद राजद कोटे से भी खाली है तो उसको भी भरा जाए। और सबसे अहम मसला जो है, चुनाव बेहद करीब आता जा रहा है और बीजेपी एकदम फुल चुनावी मोड में आ गई है।
जी।
जेपी नड्डा लास्ट टाइम में आए थे, क्षेत्रीय दलों पर हमला बोला था, जातीय गणना हुई, उसमें जितने भी, अ, एनडीए के सहयोगी दल हैं, जीतन राम मांझी को छोड़कर सब आक्रामक हैं कि जातीय गणना में त्रुटि हुई है।
जी।
इनफैक्ट जेडीयू के जो सीतामढ़ी के सांसद हैं वो भी, अ, सवाल उठा रहे हैं कि तेली साहू समाज की गिनती, अ, में गड़बड़ी हुई है। चिराग पासवान ने आज खुद कहा कि उनके घर पर भी या उनसे भी जाकर के नहीं पूछा गया। रविशंकर प्रसाद बोल चुके हैं, उपेंद्र कुशवाहा बोल चुके हैं। इस सबसे कैसे निपटना है, सीट शेयरिंग का जो प्रेशर बनाया जा रहा है, चूंकि राज्य स्तरीय कमेटी बनाए जाने की बात थी, उस पर क्या हो रहा है आगे, कैसे कैसे करना है, इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए दोनों के बीच बहुत मसले हैं और यही वजह है कि लगातार दोनों के बीच संवाद हो रहा है। और अगर संवाद हो रहा है, ये कभी वहाँ जा रहे हैं, वो कभी यहाँ आ रहे हैं, तो मतलब ये समझ सकते हैं कि जो भी मीडिया में खबरें अगर चलाई जा रही है या चल रही है, वो कहीं ना कहीं भ्रामक है, यानी कि दोनों के बीच में कम्युनिकेशन गैप नहीं है तो सब कुछ ऑल इज़ वेल है। गठबंधन में कहीं से भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चूंकि कम्युनिकेशन गैप होता है तो बातचीत होती है। आनंद मोहन आए थे लास्ट टाइम मुलाकात करने के लिए दो दिनों पहले। आनंद मोहन से जो बातचीत हुई होगी nitish kumar की, तेजस्वी से भी कन्वे किया होगा उन्होंने।
जी।
अब lalu yadav से भी उस मसले पर बातचीत हो रही होगी।
जी।
चूंकि चुनाव में जिस वजह से कहा जा रहा है, जो बीजेपी या जो विरोधी लोग कहते हैं कि आनंद मोहन का फायदा उठाने के लिए उनको जेल से रिहाई कराई गई नियम में कानून में संशोधन करके, तो वो फायदा मिले न कि उसका नुकसान हो।
जी। जी।
चूंकि आनंद मोहन बीते दिनों मनोज झा से लड़ पड़े थे ठाकुर विवाद को लेकर, वो सब कैसे डैमेज कंट्रोल हो, तो बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि लालू और nitish kumar के बीच में बातचीत हो सकती है।
देखिए, सबसे बड़ी बात हम एक और बताना चाहेंगे, अभी जो जयप्रकाश नड्डा जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, वो जिस तरह से आक्रामक तेवर दिखा करके गए क्षेत्रीय दलों के संबंध में, जो बात कही और समाप्त करने तक की बात कही, वह एक तो मुद्दा है ही है। इन दोनों का मिलना, lalu prasad yadav का और मुख्यमंत्री nitish kumar का जो आज का जो मुलाकात हुई है,
मुलाकात
जो बातचीत
वो उसमें एक बात और भी है जो जिस तरह से बात छन करके आई थी कि जीतन राम मांझी जो एनडीए फोल्ड में हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनकी और nitish kumar की जो मुलाकात हुई,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल
यह राजनीतिक गलियारे में खासा चर्चा बनी हुई है और किस मुद्दे पर बात हुई यह बात अभी तक क्लियरिटी नहीं है। तो इस बात को भी हमारी समझ जहां तक है और जहां तक हम देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, वह जाकर के निश्चित रूप से उन्होंने lalu prasad yadav को इस बात को बताया होगा कि क्या जीतन राम मांझी से उनकी बातचीत, क्योंकि जीतन राम मांझी एनडीए, एनडीए फोल्ड में है, वो महागठबंधन अलायंस में नहीं है, इंडिया अलायंस में नहीं है।
बातचीत हुई है।
तो ऐसे में उनके साथ में जो बातचीत हुई है वह बहुत अहम है और वो किस मुद्दे पर, किस टॉपिक पे बात हुई, यही बात lalu prasad yadav से, क्योंकि देखिए लैंड फॉर जॉब मामले में उनको जमानत मिलने के बाद कल ही वो आए हैं, तो वह इस पूरे प्रकरण से वह वाकिफ नहीं होंगे, तो वह बताना। और सीट शेयरिंग तो है ही है, सीट शेयरिंग तो अहम मुद्दा है और बिहार में का ही मामला नहीं है, बाहर के किस तरह से इंडिया अलायंस में अन्य जगहों पर कांग्रेस के साथ कैसे तालमेल होगा और कहां पर जैसे बात आ रही है ना कि 350 सीट पर जो है सो one to one India alliance के का कैंडिडेट होगा, वन टू वन, भारतीय वन टू वन कहने का मतलब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एक ही जो है सो आईएनडीआई अलायंस का, इंडिया अलायंस का उम्मीदवार होगा। इस मुद्दा, यह मुद्दा सबसे माने हॉट डिस्कशन में है और इस मुद्दा पर संभवतः nitish kumar और lalu prasad yadav में बात हुई है। यही मैसेज कन्वे किया जाएगा कांग्रेस के आला कमान को।
नहीं नहीं, और निशा ये मैसेज भी देने की कोशिश हो रही है। शरद पवार के नेतृत्व में जो चौदह सदस्यीय कोऑर्डिनेशन कमेटी बैठी बनी हुई है, जिसमें सब ललन सिंह भी हैं, वो कोऑर्डिनेशन कमेटी लगातार एक्टिव है। शरद पवार लगातार लोगों से मिल रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे से मिले हैं, राहुल गांधी से मिले हैं। इनफैक्ट मुझे जहाँ तक जानकारी लग रही है कल या परसों ही, कल ही मुलाकात हुई है इन दोनों के बीच में। और शरद पवार का एक बयान भी सामने आया था कि दिल्ली में भी सीट शेयरिंग को लेकर कोई आप और कांग्रेस में विवाद नहीं है। चार सीट आपको मिलने जा रही है और तीन सीट कांग्रेस को, सात सीट है वहां पर, मतलब सब अंडरस्टैंडिंग ठीक है। तो इंडिया अलायंस में जो कहा जा रहा है कि सीट शेयरिंग के मसले पर पेच फंस सकता है और जो सहयोगी दल हैं वो दामन छोड़ सकते हैं, अलग हो सकते हैं अपनी महत्वाकांक्षाओं को लेकर के, वो ऐसा फिलहाल नहीं होता दिख रहा है। ये मैसेज देने में कामयाब हो रहे हैं शरद पवार, लगातार एक्टिव है। और यहाँ पर भी जो कांग्रेस की तरफ से नौ सीटों की डिमांड की जा रही है, वाम दल भी कई सीटों पर दावा कर रहे हैं, जैसे सिवान सीट ही है, सिवान सीट पर आप उठा करके देखें पिछले तीन चार पाँच चुनाव का हर बार तीसरे नंबर पर कोई अमरनाथ यादव या ओम प्रकाश अमरनाथ यादव शायद हैं, वो लगातार तीसरे नंबर पर रहते आ रहे हैं। अस्सी हज़ार, पचासी हज़ार, नब्बे हज़ार वोट लाते रहे हैं, उनका दावा है उसका भी, वो भी सीट है। तो ये सब तमाम चीज़ें हैं जिस पर बातचीत हो सकती है।
नहीं देखिए, एक, एक देखिए मुद्दे कई सारे हैं, लेकिन दो अभी जो बर्निंग इशू है, बर्निंग टॉपिक है, जो दो, दो बड़े नेताओं में, इंडिया अलायंस के नेताओं में बातचीत होनी चाहिए, उसमें एक हमने बता दिया जीतन राम मांझी का, और दूसरा अहम मुद्दा है, अहम सवाल है जो बनता है, मीडिया को, मीडिया के में रिपोर्ट भी है यह, सुब्रमण्यम स्वामी का।
हाँ, lalu yadav से मुलाकात हुई है।
सुब्रमण्यम स्वामी का राजद अध्यक्ष lalu prasad yadav से दिल्ली स्थित मीसा भारती का जो सरकारी आवास है, उनकी बड़ी पुत्री जो राज्यसभा सांसद है, उनके आवास पर जाकर के मिलना और बहुत देर तक बात करना, वह किस तरह से किस टॉपिक पर बात, सुब्रमण्यम स्वामी किस मन मिजाज के आदमी है इसको सब लोग जानता है, वह कहीं एक जगह स्थिर से नहीं रहते। तो वो जिस फोल्ड में है अभी, उस फोल्ड में, एनडीए के फोल्ड में रहने पर भी वो सवाल दागते रहते हैं, वो कभी नहीं, वो देखिए कांग्रेस पर भी जो है सो किस तरह से वो जो है सो सवाल दागते रहते थे। तो वह उनका भी lalu prasad yadav से सुब्रमण्यम स्वामी का मिलना कहीं ना कहीं वह भी बात बनती है। हमारी समझ होती, समझ में आ रही है कि वह निश्चित रूप से nitish kumar को उस विषय पर भी उनको ब्रीफिंग हुई होगी।
और एक और लास्ट मुझे जो याद आ रहा है कि जातीय गणना की जो आंकड़े जारी हुए हैं, बाकी चीज़ें अभी जारी नहीं हुई है, उसकी टाइमिंग को लेकर भी हो रहा होगा कि ये रिपोर्ट कब जारी होगी, जैसे आर्थिक रूप से कौन पिछड़े हुए हैं, बाकी चीज़ें जो भी हो, हो हाँ सोशल इकोनॉमिक सामाजिक ये जो बना है डाटा बना है वो कब जारी करना है, इस मुद्दे पर भी राय ली गई होगी, बातचीत हुई होगी और आने वाले दिनों में इसका नतीजा भी सामने आएगा।
सोशियो इकोनॉमिक, सोशियो सामाजिक और आर्थिक।
देखिए, साफ शब्दों में समझा जाए तो लोकसभा चुनाव नज़दीक है और ऐसे में कई मुद्दे हैं। जिस तरीके से देखा जाए तो सीट शेयरिंग को लेकर के अभी तक बातचीत नहीं हुई है और कल ही आपको याद होगा कि nitish kumar की मुलाकात हुई थी जीतन राम मांझी से, तो ये सब चर्चा का विषय बना हुआ है जीतन राम मांझी एनडीए छोड़ करके।
बुधवार को चर्चा है कि राजगीर में मुलाकात हुई थी, ऐसी खबर है।
जी जी बिल्कुल, तो इस तरीके की जो है खबर सामने आ रही है और लगातार जो है nitish kumar और lalu yadav की मुलाकात हो रही है, बहुत सारे मुद्दे हैं, उन सब चीज़ पर बातचीत हो रही है और ये आने वाले समय में बताएगा कि अंदर खाने जो क्या कुछ बातचीत हुई है वो हम आपको बताएंगे। बहरहाल आप देख रहे थे IVTV, धन्यवाद।